सावन के पहले सोमवार पर बना अद्भुत संयोग पहले दिन करें यो पाए भोलेनाथ होंगे महरबाद ये है सावन सोमवार पूजन की सटीक विधी जाने कौन-कौन से शुब योग में हैं सावन सोमवार जै भोलेनाथ दोस्तों सावन के महीने का शिभ भक्तों को बेसबरी से इंतजार रहता है इस महा में देवों के देव महादेव और मा पारवती की विशेज पूजा अर्चना की जाती है इस दोरान शिभ मंदिरों में भीड भी देखने को मिलती है चुकि सोमवार का दिन भोलेनाथ का प्रिय है ऐसे में सावन महा का सोमवार बेहदी शुब मान जाता है इसलिए इस महा में सोमवार का व्रत करने से महादेव की अपार कृपा प्राप्त होती है इसके लावा सुमवार का वृत भगवान शिव की पूजा करने से जातक की सभी मनुकमनाय पूर्ण होती है और सुक समर्दी में वृत्धी होती है बतादें कि साल 2024 में सावन का माहा 22 जुलाई से शुरू होगा और इसका समापन 19 अगस्त को होगा इस साल का सावन सुमवार का वृत पहले ही दिन यानी 22 जुलाई को ही रखा जाएगा इस बार शिरावण माहा सुमवार से शुरू होने के कारण शुभ मान जा रहा है इसके साथ ही इस दिन कई शुभ योगों का भी निर्मान हो रहा है जिस वजह से ये दिन अतियंत महत पूर मान जा रहा है तो दोस्तो आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे साल 2024 में सावन के पहले दिन कौन-कौन से शुभ योग पड़ रही है साथ ही सावन सुमवार का शुम महूर्त और सटीक पूजन विधी तो आईए जानते हैं जियोतिशियों के अनुसार सावन के पहले सुमवार पर आप शिवजी की पूजा ब्रह्म महूर्त के बाद से कर सकते हैं इस दिन शिप पूजा के लिए पूरा दिन शुभ होता है बोलेनात की पूजा के लिए राहुकाल भी अशुब नहीं होता है सावन के पहले सुमवार जिन लोगों को रुद्राभिशे करना है वो लोग सूरेदे बाद से करा सकते हैं सावन माहा में पूरे समय शिववास होता है हाला कि उस दिन शिववास गौरी के साथ सुभह से दोपहर एक बजकर ग्यारह मिनट तक है उसके बाद शिववास सभा में हैं तो चलिए आगे आपको बता दें इस दिन कौन-कौन से शुभयोग बन रहे हैं जोतिश गर्णा के अनुसार सावन के पहले सुमवार यानि बाई जुलाई के दिन तीन शुभयोग बन रहे हैं साथ इस दिन पृतियोग सरवार्थ सिद्धियोग और शिरवण नक्षत्र का भी निर्मान हो रहा है इस दिन पृतियोग सुभय से लेकर शाम पांच बजकर अठावन मिनिट तक इसके बाद से आश्मान योग बन रहा है वहीं शिरवण नक्षत्र सुभय से लेकर रात दस बजकर इकिस मिनिट तक है सरवार्थ सिद्धियोग सुभय में पांच बजकर 37 मिनिट से रात दस बजकर 21 मिनिट तक रहेगा बता दें कि शिरवण महा के पहले सोमवार के दिन शुभ महूर्त या अभिजीत महूर्त दोपहर 12 वजे से दोपहर 12 बजकर 55 मिनिट तक है तो चलिए आगे आपको बता दें सावन सोमवार के पहले दिन भोले नात का पूजन कैसे करें सबसे पहले शरावन सोमवार के दिन सुभय जल्दी उठें और दिन की शुरुआत देवी देवताओं के ध्यान से करें इसके बाद इसनान कर साफ वस्त्र धारण करें अब विधी पूर्वक भगवान शिव का अभिशे करें और व्रत का संकर्प लें इसके बाद उन्हें गंध, पोश्प, धूप, बेलपत्र, अक्षत आद चीजें अर्पित करें देशी घी का दीपक जला कर आरती करें और महादेव के मंत्रों का जाप करें इस दिन शिव चालीसा का पाठ करना बेहद फलदाई साबित होता है प्रभू को प्रिय भोग भांग, फल और मिठाई समेत आद चीजों का भोग लगाए तो दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी ये जानकारी हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें कुंडिली टीवी डैस के से प्रिया शर्मा की रिपोर्ट